हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। इस वीडियो में हम बात करेंगे RRB PO एग्जाम के बारे में। एग्जाम में QUANT का पैटर्न लास्ट ईयर क्या रहा था, क्या एक्सपेक्टेड है और किस तरीके से हमको तैयारी करनी चाहिए, और एग्जाम की डेट जो एक्सपेक्टेड है वो क्या है, तो ये सारी जानकारी हम देखते हैं। देखो, एग्जाम का जो पैटर्न है आप में से ज़्यादातर लोगों को पता होगा कि तीन फेज में एग्जाम होता है, प्रीलिम एग्जाम, मेंस एग्जाम और इंटरव्यू का प्रोसेस भी यहाँ पर होता है। प्रीलिम एग्जाम की बात करें तो यहाँ पर केवल दो ही सब्जेक्ट होते हैं उसमें, एक तो रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी कि QUANT. टोटल 80 क्वेश्चंस होते हैं, 45 मिनट में आपको ये पूरे करने होते हैं, है ना। 40-40 मार्क्स के दोनों सेक्शंस होते हैं, दोनों का इक्वल वेटेज है, राइट। तो 45 मिनट और सवाल है पूरे 80, राइट। यानी कि अगर देखा जाए तो एक सवाल के लिए आपको आधे मिनट से थोड़ा सा ज्यादा समय मिल रहा है, है ना। अगर एक क्वेश्चन की बात करें तो एक क्वेश्चन के लिए आपको आधे मिनट से थोड़ा ज्यादा समय मिल रहा है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप हर सवाल को, जैसे मैं अगर एक क्वेश्चन का ड्यूरेशन निकालूं तो 45 मिनट 80 सेक 80 क्वेश्चन है, है ना। और अगर मैं इसको सेकंड्स में कन्वर्ट कर दूं तो 60 हो गया, है ना। तो 45 इंटू छः यानी कि 90 इंटू तीन यानी 270 अपॉन आठ, है ना। 8 इंटू तीन चौबीस, ठीक है, बचेगा कितना तीन, लगभग आठ इंटू चार बत्तीस, चौंतीस मान सकते हैं हम इसको। लगभग एक सवाल को करने के लिए चौंतीस सेकंड मिल रहे हैं। तो बहुत लोगों को ये गलतफहमी हो जाती है कि सर एक क्वेश्चन को हमें पैंतीस सेकंड से ज्यादा नहीं देना है, है ना। तो ऐसा नहीं है, ठीक है। अगर आप ये मानकर चल रहे हो कि एक सवाल का एक सवाल को जो है चौंतीस सेकंड में आपको सॉल्व करना है, तो ये आपकी गलत स्ट्रेटेजी है। क्योंकि देखो, सबसे पहली बात तो कट ऑफ पूरे 80 में से 80 नंबर नहीं जाती, पीओ एग्जाम है ये, है ना। 80 में से 80 किसी को नहीं करने। दूसरी बात ये कि this is the average time, है ना, एवरेज टाइम पर क्वेश्चन। जैसे आप एवरेज स्पीड पढ़ते हो ना QUANT में, जैसे आप सपोज एवरेज स्पीड क्या होती है, जैसे कि आप सपोज दिल्ली से आगरा जा रहे हो, है ना। अब दिल्ली से आगरा आप गए और सपोज कीजिए कि 200 किलोमीटर की डिस्टेंस है, है ना, और आपसे आगरा पहुंचते किसी ने पूछ लिया कि भाई आप किस स्पीड से आए, तो आप उसे क्या बताओगे कि जब मैं शुरुआत में चला था तो मेरी स्पीड 20 थी, फिर मेरी स्पीड 40 हो गई, फिर मैंने हाईएस्ट 120 की स्पीड भी जो है अचीव की थी, उसके बाद जब टोल आया तो मेरी स्पीड जीरो हो गई, फिर मैं चाय पीने रुका, फिर मेरी स्पीड जीरो थी, फिर 10 थी, फिर 20 थी। ऐसे कब तक बताते रहोगे? तो स्पीड जो है यूनिफॉर्म नहीं होती है, इट डिपेंड्स, है ना। जब आपको हाईवे मिल जाता है एकदम एक्सप्रेस वे पर आप चल रहे हो तो आप तेजी से चलोगे, जब टोल टैक्स आ गया या कहीं आपको रुकना है तो आप ब्रेक लगाओगे, आपकी स्पीड जीरो हो जाएगी, है ना। Same is the case with exam, है ना। तो ऐसा नहीं है कि हर क्वेश्चन के लिए मुझे चौंतीस सेकंड का समय देना है, कुछ कुछ क्वेश्चंस तो हम क्या करते हैं एवरेज स्पीड में, तो हम ये कहते हैं कि भाई ये देखो 200 किलोमीटर की दूरी थी, मैंने चार घंटे में ट्रेवल की, तो आप एवरेज स्पीड निकाल सकते हो। तो मेरी एवरेज स्पीड हो जाती है total distance upon total time.
यानी कि एवरेज स्पीड हो गई मेरी 50, है ना। मुझे मतलब नहीं है कि मैं कब किस मोमेंट पर कहां से कहां तक किस स्पीड से चला, मैं तो overall end to end process देख रहा हूँ, है ना, एंड टू एंड देख रहा हूँ कि मैंने 200 किलोमीटर की डिस्टेंस 4 घंटे में ट्रेवल की, मतलब मेरी ओवरऑल जो एवरेज स्पीड है वो 50 है, ठीक है। Same is the case with the exam. तो आपको एग्जाम में क्या करना है कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो काफी आसान होंगे, जैसे कि क्वाड्रेटिक इनइक्वालिटी, मैं QUANT की बात कर रहा हूँ, क्वाड्रेटिक इनइक्वालिटी है, है ना, या कुछ अप्रोक्सीमेशन के आपको सवाल मिल गए, या कोई डीआई का ऐसा सेट मिल गया जो कि आसान है, है ना। एरिथमेटिक की बात करें तो उसमें कुछ कुछ आसान होते हैं, कुछ कुछ मुश्किल भी होते हैं। लास्ट ईयर कुछ कुछ सवाल लेंदी भी थे, ठीक है। तो सब में अलग अलग आपको टाइम देना है। तो पहले आपको उन सवालों को पकड़ना है जो सवाल थोड़े से आसान होते हैं, है ना, जो एरिया थोड़े आसान होते हैं। और ये आसान और टफ कैसे डिसाइड करेंगे, ये मॉक में जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको सवाल को देखकर आइडिया लगाना आ जाएगा कि सवाल डुएबल है या नहीं है, एक बार में हो सकता है या नहीं है, इसमें कितना समय लगेगा, ठीक है। तो ये तो ही प्री की बात, अभी हम और डिटेल में बात करेंगे। मेंस की अगर हम बात करें तो मेंस में बेसिकली रीजनिंग, जीए, QUANT और इंग्लिश और हिंदी में चॉइस होती है, आप इनमें से कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हो फॉर्म फिल करते समय। और कंप्यूटर नॉलेज का भी एक पेपर होता है। तो 200 क्वेश्चन हैं, 200 मार्क्स का मेंस एग्जाम होता है, ठीक है। जो बहुत कठिन कंपटीशन होता है वो प्री में होता है, क्योंकि प्री में बहुत सारे लोग बैठे होते हैं एग्जाम देने, है ना, और कट ऑफ भी हाई जाती है। स्पीड का गेम पूरा का पूरा प्री में होता है। मेंस में आप सेलेक्टिवली क्वेश्चंस करके अपनी नॉलेज के बेस्ड पर, है ना, आपने जितनी नॉलेज गेन की है, कितना आपको डिफिकल्ट क्वेश्चन को सॉल्व करना आता है, उसके आधार पर कम क्वेश्चंस के साथ भी एग्जाम को निकाल सकते हो। लेकिन प्री में जो है नॉलेज के साथ साथ आपको बहुत हाई फाई स्पीड भी चाहिए, है ना, और उसके लिए अच्छी खासी प्रैक्टिस चाहिए। तो अगर मैं एग्जाम डेट्स की बात करूं तो नोटिफिकेशन जो एक्सपेक्टेड है वो फर्स्ट वीक ऑफ जून में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं इसका नोटिफिकेशन। प्री एग्जाम अगस्त सेकेंड या थर्ड वीक में, है ना, तो अगस्त में स्टार्ट हो जाएंगे बेसिकली, कभी भी हो सकता है एक से लेकर पंद्रह तक। मेंस एग्जाम मिड सितंबर में आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हो, है ना। तो मुद्दा ये नहीं है कि कब नोटिफिकेशन आएगा कब नहीं आएगा, कोई मुद्दा ये है कि आज अगर मैं काउंट करूं तो मेरे पास चार महीने का समय है, है ना। कितना समय? फोर मंथ्स, ठीक है। मार्च तो लगभग निकल गया, जो एक आध कुछ कुछ बचा हुआ है दो चार दिन वो आप होली वगैरह में निकाल दोगे। तो मैं अप्रैल से काउंट कर रहा हूँ, अप्रैल मई जून जुलाई, है ना, अगस्त से एग्जाम आपके स्टार्ट हो जाएंगे। तो लगभग हम मानकर चलें तो चार महीने का समय हमारे पास है। चार महीने में अगर कोई फ्रेशर भी तैयारी करना चाहता है प्रॉपर स्ट्रेटजी से, अगर वो पढ़ता है, है ना, पूरा मन लगाकर पढ़ता है, तो वो भी एग्जाम निकाल सकता है, है ना। और बहुत सारे लोग तो ऐसे होते हैं जो फ्रेशर नहीं होते, जो एक या दो साल से तैयारी कर रहे हैं या छह महीने से तैयारी कर रहे हैं, है ना, तो उनके लिए तो चार महीने का टाइम मोर देन सफिशिएंट है, अगर ढंग से लग के अगर वो तैयारी करें तो। तो आगे अगर हम बात करें, जैसे लास्ट ईयर के अगर मैं पेपर का डिस्ट्रीब्यूशन बताऊं QUANT का, तो 2023 का ये डिस्ट्रीब्यूशन है। आप यहाँ पर देखो, रॉन्ग नंबर सीरीज के पांच क्वेश्चन पूछे गए थे, डीआई के दस सवाल, ठीक है, पांच सवाल अप्रोक्सीमेशन के पूछे गए थे, पांच क्वेश्चन क्वाड्रेटिक के और पंद्रह क्वेश्चन थे अरिथमेटिक के। सबसे बड़ा चैलेंज जो स्टूडेंट्स ने फेस किया वो था अरिथमेटिक। मैं पेपर भी आपको आ, कल या परसों जो जब भी यूट्यूब का हमारा सेशन होगा आफ्टर होली, मैं आपको RRB PO प्री का कंप्लीट पेपर भी सॉल्व कराऊंगा, है ना। और वहां पर हम और डिटेल में एनालिसिस करेंगे कि कौन सा सवाल डुएबल था, कौन सा मुश्किल था, कौन सा स्किप करना था और कौन सा सबसे पहले करना था और कौन सा रिव्यू के लिए छोड़ना था, बाद में करना था, है ना। तो वो हम डिटेल में गहराई से तभी कर पाएंगे जब हमारे सामने पेपर होगा। लेकिन कुल मिलाकर बात करें तो सबसे ज्यादा चैलेंजिंग बच्चों को यही लगा। रॉन्ग नंबर सीरीज भी ठीक है, पांच क्वेश्चंस में से लगभग दो या तीन क्वेश्चन तो डुएबल होते हैं, है ना। आप दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन छोड़ भी दो तो दो से तीन क्वेश्चन आप कर सकते हो। डीआई के दस सवाल में अगर दो सेट पूछे गए हैं तो एक सेट तो काफी आसान होता है, बिल्कुल ही मुश्किल नहीं होता। दूसरा वाला थोड़ा सा मॉडरेट हो सकता है। अप्रोक्सीमेशन के पांच क्वेश्चन और क्वाड्रेटिक के पांच क्वेश्चन आपको करने ही करने हैं। इनको छोड़ दिया तो फिर तो कोई मतलब ही नहीं बनता, है ना, क्योंकि ये आसान टॉपिक्स हैं, ठीक है। अब आगे हम बात करें तो हमारी चार महीने में जो स्ट्रेटजी है वो क्या होनी चाहिए वो आप समझो। बेसिकली हमें तीन चीजों पर काम करना है। मैथ्स की बात करें तो speed maths, arithmetic and DI, ठीक है। जब भी आप तैयारी कर रहे हैं तो चार महीने की तैयारी आप इस तरीके से मानकर चलो कि आपको प्री और मेंस की तैयारी एक साथ करनी है। ऐसा नहीं है कि सर मैं प्री एग्जाम तक चार महीने पूरा प्री की प्रिपरेशन में निकाल देता हूं, उसके बाद जब प्री हो जाएगा तो देखा जाएगा। भाई प्री हो जाएगा उसके बाद भी आप स्टार्ट नहीं करते मेंस की, फिर आप कहते हो कि अभी रिजल्ट तो आ जाए उसके बाद देखूंगा, है ना, प्री का रिजल्ट आ जाने दो तब देखूंगा, फालतू में अपना टाइम क्यों वेस्ट करूंगा। ऐसे करते करते रिजल्ट भी आ जाता है, आप प्री क्वालिफाई भी कर जाते हो, फिर मेंस के लिए समय नहीं बचता और मेंस में आप आउट हो जाते हो। फिर कहते हो कि मेंस का पेपर तो बहुत टफ था। इसीलिए मेरा सजेशन ये है कि आप प्री और मेंस की तैयारी एक साथ करें। कोई भी चैप्टर आप पढ़ रहे हैं, कोई भी कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, जैसे सपोज आप एजेस का चैप्टर पढ़ रहे हैं तो प्री और मेंस के प्रैक्टिस क्वेश्चंस कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद एक साथ आप कीजिए। पहले प्री के कीजिए, level one, level two moderate question, level three difficult questions भी आपको तभी की तभी कर लेने हैं, है ना, उससे अलग लेवल का कॉन्फिडेंस आएगा। फिर डेली स्टडी आपको क्वांटिटी करनी है तीन घंटे, है ना, तीन घंटे तो कम से कम आप मानकर चलो। और तीन महीने तक आपको प्री एग्जाम की तैयारी करनी है। वैसे हमारे पास चार महीने हैं, है ना, तो तीन महीने आप तैयारी करोगे। तैयारी अगले चौथे महीने में क्या करना है वो मैं बताऊंगा। तीन महीने तक आपको सबसे पहले तीन चीजों पर ध्यान देना है, कॉन्सेप्ट, स्टडी और प्रैक्टिस।
जो बच्चे फ्रेशर हैं वो कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे और जो पहले से कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं वो प्रैक्टिस करेंगे, है ना। तो जो फ्रेशर हैं उसको सबसे पहले कॉन्सेप्ट पढ़ना है, फिर उस कॉन्सेप्ट के आधार पर जो सवाल बनते हैं उसकी प्रैक्टिस करनी है आपको, और उसके बाद आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक का सेक्शनल मॉक भी देना है, ठीक है। अब आप कहोगे सर ये तैयारी कहाँ से करेंगे? सबसे मेन मुद्दा, चलो मैं कॉन्सेप्ट पढ़ लेता हूँ सर, मैं यूट्यूब वीडियो देख लेता हूँ या किसी पेड बैच में मैं एनरोल्ड हूँ किसी प्लेटफॉर्म पर, वहाँ से मैंने कॉन्सेप्ट तो सर सीख लिया, पर सबसे बड़ा चैलेंज है कौन सी बुक खरीदूं, है ना। यही सवाल आता है ना, कहाँ से प्रैक्टिस करूँ, एक परफेक्ट स्टडी मटेरियल मुझे कहाँ मिलेगा। तो आज की डेट में जब जमाना इतना आगे निकल चुका है, चीज़ें इतनी एडवांस लेवल पर जा चुकी हैं, अब तो एआई का जमाना आ चुका है, है ना। तो आपके पास जो बेस्ट ऑप्शन है ना प्रैक्टिस के लिए वो है पीडीएफ कोर्स, है ना। आप सर्च कीजिए RRB PO के लिए पीडीएफ कोर्स कहां पर अवेलेबल है। मैं तो कोई प्रमोशन कर नहीं रहा हूं ना, मैं किसी प्लेटफॉर्म का आपको नाम बताऊंगा, है ना। मैं एक न्यूट्रल पॉइंट आप, अपना बता रहा हूं, ओपिनियन, कि आप पीडीएफ कोर्स सर्च कीजिए, अपने दोस्तों से पूछिए कि किस प्लेटफॉर्म का पीडीएफ कोर्स बेस्ट है, और वहां से वो पीडीएफ कोर्स आप जो भी डिस्काउंट कूपन कोड, अभी तो होली वगैरह भी चल रही है, डिस्काउंट वगैरह भी चल रहे होंगे अच्छे खासे, है ना, तो वहां से आप पीडीएफ कोर्स परचेज कर सकते हैं। प्रैक्टिस के लिए आपको अच्छे खासे अपडेटेड क्वेश्चंस मिल जाते हैं। देखो बुक भी अच्छी चीज है, लेकिन बुक में प्रॉब्लम ये होती है ना कि बुक लिखी गई है सपोज दस साल पहले, और दस साल में आप बैंकिंग एग्जाम तो दस साल में कहां से कहां पहुंच गए, है ना। जो पहले दस साल पहले सवाल आते थे वो अब नहीं आते, राइट। अब बिल्कुल नेक्स्ट लेवल पहुंच चुकी हैं चीजें, तो अपडेटेड कंटेंट आपको ऑनलाइन में ही मिल सकता है, राइट। बुक में थोड़ा कॉन्सेप्ट के लिए सही है, लेकिन प्रैक्टिस के लिए अगर आपको अपडेटेड क्वेश्चन चाहिए तो you should go for PDF course. तो ये प्रैक्टिस हो गई। उसके बाद आपको उसका सेक्शनल मॉक भी देना है उस पर्टिकुलर टॉपिक का, ठीक है। स्पीड मैथ्स की डेली आपको दस मिनट प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि भाई पंद्रह जो क्वेश्चंस हैं वो स्पीड मैथ्स पर बेस्ड हैं, है ना। तो आप उन्हें ये कह के नहीं छोड़ सकते कि एग्जाम में ही देख लूंगा, है ना। वो पंद्रह क्वेश्चंस में से आपके बारह नंबर तो कहीं भी हाथ से नहीं जाने चाहिए। तीन नंबर भी मैंने इसलिए काट दिए हैं कि आप सपोज रॉन्ग नंबर सीरीज के तीन सवालों में फंस गए तो उनको छोड़ देना। तो बारह क्वेश्चन तो आप, बारह मार्क्स तो आपको यहां से निकालने ही निकालने हैं स्पीड मैथ से। उसके बाद जब ये तीन महीने आप कंप्लीट प्रैक्टिस कर लोगे, अपनी आप सिलेबस कंप्लीट कर लोगे प्री से मेंस, है ना, कंप्लीट, उसके बाद चौथा महीना जो मेरे पास बचेगा ना, उसमें मुझे सिर्फ प्री एग्जाम के मॉक देने हैं, है ना। और कैसे देने? डेली वन प्रीलिम का आपको मॉक देना है, है ना। कितना टाइम लगेगा? पैंतालीस मिनट, अस्सी क्वेश्चन होंगे, पैंतालीस मिनट आप मॉक देने में लगाओगे, लेकिन उसकी एनालिसिस भी आपको फिर पूरी पूरी करनी है। तो it's not about forty five minutes, analysis करने में आपको एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा भी लग सकता है, डिपेंडिंग ऑन कि आपका एग्जाम कैसा हुआ। आपने मॉक में कम क्वेश्चन किए हैं तो आपको एनालिसिस में ज्यादा टाइम लगेगा, ज्यादा क्वेश्चन आपने कर दिए तो जो जो नहीं कर पाए उनको आप देख लोगे तो कम समय में हो जाएगा। तो डेली एक प्री का मॉक आपको देना ही देना है। और उसके साथ साथ अपनी जो तैयारी है ना मेंस की, जैसे जीए वगैरह की, उसमें भी आप टाइम दोगे, जीए की, इंग्लिश की, है ना, जो प्री में टॉपिक नहीं आते हैं उनके लिए भी तो इस वन मंथ की ड्यूरेशन में आप टाइम दोगे। तो ऐसा नहीं है कि आपको लास्ट जुलाई के महीने में सिर्फ और सिर्फ एक डेढ़ दो घंटे पढ़ना है, ये केवल प्री की तैयारी के लिए। उसके अलावा आप पैरेलल में जारी रखेंगे अपनी मेंस की तैयारी, अदर सब्जेक्ट्स की तैयारी, है ना, वो भी आप कंटिन्यू रखेंगे। प्री के लिए आपको डेली ये करना है कि एक प्री का मॉक देना है, उसकी एनालिसिस करनी है, ठीक है। आफ्टर प्री एग्जाम आपको क्या करना है, practice at least 15 mains mocks within one month duration. तो प्री और मेंस के बीच में, जैसे प्री एग्जाम हो जाएगा उसके बाद मेंस एग्जाम तक आपको एक महीने का समय मिलेगा, तो आप टारगेट बनाकर चलो कि कम से कम 15 मॉक मैं मेंस के अटेम्प्ट करूंगा और उसके साथ साथ उनकी पूरी एनालिसिस भी करूंगा, उनके सारे सवालों को ढंग से सॉल्व करूंगा, है ना। और जो जो चीजें रिवाइज करनी है मुझे, जो जो चीजें को लगता है कि मुझे रिवीजन की जरूरत है, प्री में मैं उन पर कम ध्यान दे पाया था, उनका भी रिवीजन मैं करूंगा, ठीक है। तो ये आपकी अगर चार महीने आपने लग के तैयारी कर ली ढंग से, इनफैक्ट मैं पांचवें महीने को तो काउंट ही नहीं कर रहा, मैं तो चार महीने बोल कर चल रहा हूँ, पांचवा महीना वो महीना जब प्री और मेंस के बीच में जो गैप बचेगा एक महीने का, वो एक महीने को मैं काउंट ही नहीं कर रहा, मैं तो कह रहा हूँ चार महीने का समय अगर आप ढंग से डेडिकेटेडली तैयारी कर लेते हो तो आप आराम से इस बार आरआरबी का एग्जाम निकाल सकते हो, है ना। इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करके बहुत लोगों ने एग्जाम निकाला और आज वो बैंक में बैठे हुए हैं, है ना, अपनी जॉब कर रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं। तो आप भी अगर रिग्रेस तैयारी करते हैं इन चार महीने, it's all it's about only four months, है ना। ऐसा नहीं है कि आपको जीवन भर पढ़ते ही रहना है। चार महीने ढंग से, चार से पांच महीने ढंग से मेहनत कर लो, उसके बाद पढ़ने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, ठीक है। और अंत में एक ही बात मैं कहूंगा, last but not the least, success is a journey not a destination, the effort is often more important than the result, है ना। हम जब तैयारी करते हैं शुरुआत में रिजल्ट के बारे में सोच लेते हैं कि रिजल्ट क्या होगा। अरे भाई सफर को एंजॉय करना सीखो। कभी आप ट्रिप पर जाते हो, कहीं घूमने फिरने जाते हो, तो बहुत अलग अलग तरह के लोग होते हैं। किसी को मोशन सिकनेस होती है, वो कहते हैं कि भाई मैं पहाड़ों पर चलूंगा तो गाड़ी में नहीं चल पाऊंगा, मुझे वॉमिट आ जाएगी, तो क्या करते हैं, दवाई खा लेते हैं। मतलब अल्टीमेटली हर बंदा ये चाहता है कि मैं किसी भी प्रकार से उस जर्नी को एंजॉय कर पाऊँ, है ना। वो उसके हर रास्ते खोज लेता है, तरीके निकाल लेता है कि मैं ये कर लूँ, मैं ये दवाई खा लूँ, वो कर लूँ, है ना, इस तरीके से चलूँ। मतलब क्योंकि वो ये सोचता है कि एक बार ये मेरी ट्रिप है, आगे पता नहीं मैं कब घूमने जाऊंगा, एक बार मैं पूरे मन से चलता हूँ। तो यही आप मान लो कि ये आपकी चार महीने की पूरी जर्नी है और आपको इसे एंजॉय करते हुए कवर करना है, है ना। ये नहीं कि एक बर्डन की तरह और आप हमेशा डेस्टिनेशन की चिंता करो। अरे डेस्टिनेशन की चिंता करोगे तो सफर का मजा नहीं ले पाओगे ना, है ना। जैसे अभी सपोज आप घूमने जा रहे हो, मैं एक मनाली, है ना, तो मनाली पहुंचोगे आप आप सोचते, अगर ये सोच कर जाओगे कि मैं मनाली जाकर ही मैं एंजॉय करूंगा, है ना, वहां पर जाकर मैं घूमूंगा फिरूंगा, उसके बीच में का टाइम मुझे काटना है सिर्फ, तो भाई वो बीच का जो टाइम है ना, जो सफर का टाइम है, उसको भी आप एंजॉय कर सकते थे, वो सिर्फ आपने काट दिया टाइम, है ना। तो आप यही मानकर चलिए कि जो एग्जाम है और उसकी जो प्रिपरेशन फेज है वो आपको एक एक जर्नी की तरह लेना है और उसको एंजॉय करते हुए कवर करना है, राइट। और वो, वो फिर प्रिपरेशन वाले दिन आपको बाद में याद आएंगे, है ना, आपको उन दिनों की याद आएगी। जब आप जॉब कर रहे होगे तो आप सोचोगे कि मैं यार ये यूट्यूब क्लास यहाँ से पढ़ता था, चलो एक बार आ, सर के वीडियो देखता हूँ और लाइव क्लास में उनको थैंक्स बोल देता हूँ, है ना, और बता देता हूँ कि मैं इस ब्रांच से, इस समय ब्रांच से आपकी क्लास देख रहा हूँ। ऐसे बहुत सारे बच्चे यूट्यूब लाइव में आते हैं, है ना। तो इस पूरी जर्नी को आप एंजॉय करते हुए चलिए, है ना, मज़ा लीजिए, QUANT के क्वेश्चंस को एंजॉय कीजिए, कॉन्सेप्ट सीखिए, है ना, बड़ा मज़ा आएगा आपको, ठीक है। और उसके बाद रिजल्ट की चिंता आप भूल जाओ, मेहनत करोगे तो रिजल्ट अच्छा ही होगा कहीं ना कहीं। चलिए, तो ये थी हमारी आरआरबी के बारे में थोड़ी सी बात। तो अब आप तैयारी में लग जाओ होली के बाद, है ना, और बढ़िया तरीके से प्रिपरेशन करो, एग्जाम निकालो। Thank you so much.